हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को, और आज इस क्लास में 40 मोस्ट Important प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले CCC exam के लिए काफ़ी Important हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें और आप सभी अपने मॉक टेस्ट करते रहें। मॉक टेस्ट आप www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। तो जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं, सबसे पहले आप सभी एक बार क्लास को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा गया, आस्काई में डैश करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं, कितने करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं ये आपको बताना है। आस्काई में कितने करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं। आस्काई का फुल फॉर्म क्या होता है ऐसा भी पूछ सकते हैं। इसका मतलब होता है American standard code for information interchange, ठीक है, American standard code for information interchange इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें कितने करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं, तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा 256, ठीक है, 256। ध्यान रखना है, आस्काई सेवन बिट, आस्काई सेवन बिट में कितने करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं, 128 करेक्टर, 128 करेक्टर। और 8 बिट की अगर बात करते हैं जो एडवांस्ड है, इसमें 256 करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं, ठीक है। तो अगर कभी ऐसे पूछे कि आस्काई 7 में कितने करेक्टर निर्मित किए जा सकते हैं, तो आंसर होगा 128। और अगर केवल आस्काई पूछ लें या आस्काई 8 बिट पूछ लें तो आपको 256 पर जाना है, 256 करेक्ट जवाब करना है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर में एरर त्रुटि को डैश भी कहते हैं। अब आपको बताना है कंप्यूटर में एरर को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन पहला हो जाएगा बग नाम से जानते हैं। कंप्यूटर में एरर यानी कि त्रुटि को बग नाम से जानते हैं। पासवर्ड से प्रयोक्ता यूजर, पासवर्ड से प्रयोक्ता डैश। अब आपको यहाँ पर बताना है, जल्दी से सिस्टम में जा सकते हैं, समय का दक्ष प्रयोग कर सकते हैं, फाइलों की गोपनीयता बरकरार रख सकते हैं, फाइल ढांचों को सरल कर सकते हैं। तो पासवर्ड से यूजर यानी कि प्रयोक्ता क्या करता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फाइलों की गोपनीयता बरकरार रख सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के लिए निम्न कुंजियों के संयोजन का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के लिए निम्न कुंजियों के संयोजन का प्रयोग किया जाता है। कौन सा इसमें सही जवाब हो जाएगा?
तो यहाँ पर होगा डी, कंट्रोल अल्ट और डिलीट बटन आपको प्रेस करना होता है, कंट्रोल अल्ट और डेल। ओपन, प्रिंट और सेव सभी बटन डैश पर स्थित होते हैं। ओपन, प्रिंट और सेव ये सभी बटन, ये सभी कमांड डैश पर स्थित होते हैं, स्टेटस बार पर, फॉर्मेटिंग टूल बार पर, स्टैंडर्ड टूल बार पर या टाइटल बार पर। बताइए इसमें कौन सा आपका सही जवाब होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा सी, स्टैंडर्ड टूल बार पर। कहाँ पर होते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार पर। ओपन, प्रिंट और सेव ये सभी बटन या आप कह सकते हैं सभी आइकन आपको देखने को मिलते हैं स्टैंडर्ड टूल बार पर। यहाँ पर आपको बताना है निम्न में किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज होती है, किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज होती है, फास्ट होती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा यस रैम, जिसका मतलब होता है स्टैटिक रैम यानी कि स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, और डी रैम का मतलब होता है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये भी आपको ध्यान रखना है। सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है निम्नलिखित में से है। सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का वह भाग, वह पार्ट जो कि अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है, तो उसे कहते हैं कंट्रोल यूनिट, यानी कि सीयू के नाम से जानते हैं, कंट्रोल यूनिट हो जाएगा। माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है? माउस के दो मानक बटनों के बीच व्हील का क्या इस्तेमाल होता है? आपने देखा होगा माउस में बीच में एक व्हील होता है, एक पहिया सा होता है, उसका काम क्या होता है? उसका काम होता है स्क्रॉल करना। पेज को अगर आप स्क्रॉल करते हैं, ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं, तो स्क्रॉल व्हील का इस्तेमाल होता है। राइटर में रिप्लेस ऑप्शन डैश पर उपलब्ध होता है। जो रिप्लेस की कमांड है आपके Libreoffice राइटर में, ये रिप्लेस वाली कमांड कहाँ पर होती है? मेनू बताना है, फाइल में है, व्यू में है, एडिट में है या इसमें से कोई नहीं। बताइए ये आपको कहाँ पर मिलता है रिप्लेस की कमांड? यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी ध्यान रखना है, एडिट मेनू में मिलता है। किसमें? एडिट मेनू में ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। Libreoffice राइटर में डिफॉल्ट फॉन्ट नाम क्या है? Libreoffice राइटर में डिफॉल्ट फॉन्ट नाम आपको बताना है। Libreoffice राइटर में डिफॉल्ट फॉन्ट नाम आपको बताना है, इसमें कौन सा सही जवाब हो जाएगा?
तो राइटर में कौन सा डिफॉल्ट फंट नेम होता है? Option number B Liberation Serif होता है। लिबरेशन सेरीफ होता है Libreoffice राइटर में डिफॉल्ट फंट नेम, आपको ध्यान रखना है। Libreoffice राइटर में नई स्टाइल की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? न्यू स्टाइल की शॉर्टकट की। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन पहला, शिफ्ट के साथ एफ इलेवन प्रेस करना होता है न्यू स्टाइल के लिए, शिफ्ट एफ इलेवन। कंप्यूटर एक साधारण सिद्धांत का अनुसरण करता है जिसे गिगो कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है ये बताना है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? जी आई जी ओ, गीगो का अर्थ बताना है। तो यहाँ पर गार्बेज इन गार्बेज आउट हो जाएगा, ऑप्शन सी है आपका गार्बेज इन गार्बेज आउट सिद्धांत पर आपका कंप्यूटर कार्य करता है। इनमें से कौन सा कंप्यूटर की दृष्टि से पेरिफेरल डिवाइस नहीं है? कौन सा पेरिफेरल डिवाइस में शामिल नहीं है? माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर और मदरबोर्ड। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा, मदरबोर्ड आपका पेरिफेरल डिवाइस में शामिल नहीं है। सी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है? सी यू आई का फुल फॉर्म आपको बताना है। जिन बच्चों ने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है आप सभी को लाइक करना है, शेयर करना है, और जो साथी चैनल पर नए हैं आप सभी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को भी मिलते रहें। तो यहाँ पर सी यू आई का मतलब क्या हो जाएगा? करेक्टर यूजर इंटरफेस हो जाएगा। Character user interface, option number first correct हो जाएगा। अबेकस की खोज किस देश में हुई थी? अबेकस की खोज किस देश में हुई? इंडिया, चाइना, अमेरिका या जापान? तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा चाइना। एंटीवायरस एक प्रकार का स्क्रीन सेवर है। एंटीवायरस एक प्रकार का स्क्रीन सेवर है। ट्रू फॉल्स में जवाब करना है आपको। तो एंटीवायरस एक प्रकार का स्क्रीन सेवर नहीं है, ये हो जाएगा फॉल्स। क्या होगा? फॉल्स हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वी। ठीक है। राइटर में फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? राइटर में फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? Libreoffice राइटर की यहाँ पर बात की गई है और Libreoffice राइटर में जो फाइल का एक्सटेंशन होता है वो होगा dot O D T. O D T ये राइटर का होता है, ध्यान रखना है, ये राइटर का होता है। ओ डी पी ये आपका इम्प्रेस का होता है, इम्प्रेस का होता है। ओ डी एस ये आपका Libreoffice कैल्क का होता है। तो ये कैल्क का हो गया, इम्प्रेस का हो गया और ओ डी टी आपका राइटर का हो गया। एच टी टी पी में टी टी का पूरा नाम क्या होता है? एच टी टी पी में टी टी का पूरा नाम आपको बताना है। तो एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो टेक्स्ट ट्रांसफर हो जाना चाहिए, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा, है ना। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म होता है। तो टीटी का मतलब टेक्स्ट ट्रांसफर।
कैल्क में डिफ़ॉल्ट वर्कशीट कितनी होती है? कैल्क में डिफ़ॉल्ट वर्कशीट आपको बतानी है, यानी कि जब आप Libreoffice कैल्क ओपन करते हैं तो वहां पर कितनी सीट आपको दिखाई देती हैं। ऑप्शन पहला हो जाएगा एक, वन सीट आपको मिलती है, बाकी आप दस हज़ार सीट यहाँ पर ले सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट आपकी एक सीट होती है। विजार्ड का विकल्प किस मेनू में मिलता है? विजार्ड का विकल्प किस मेनू में मिलता है? बताएं यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा, करेक्ट जवाब करना है। विजार्ड का विकल्प आपको किस मेनू में मिलेगा? कौन सा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा फाइल मेनू, ठीक है, फाइल मेनू आपका सही जवाब हो जाएगा। इंस्टाग्राम क्या है? What is Instagram? Social site है, ई कॉमर्स साइट है, Web Browser है या नन ऑफ these. इसमें इंस्टाग्राम आपको बताना है, इंस्टाग्राम क्या है, इंस्टाग्राम क्या है? ई कॉमर्स साइट है, Web Browser है या फिर सोशल साइट है? तो सही जवाब है ऑप्शन पहला, सोशल साइट है। इंस्टाग्राम एक फोटो शेयरिंग सोशल साइट है, फोटो शेयरिंग सोशल साइट है आपका इंस्टाग्राम, ठीक है। VoIP का फुल फॉर्म क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया था काफ़ी बार। VoIP का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल हो जाएगा। VoIP voice over internet protocol होता है। यहाँ पर आपको बताना है इनकमिंग ईमेल को किस में सहेजा जाता है। जो मेल आपके पास आते हैं, आपको रिसीव होते हैं, वो मेल कहाँ पर सेव किए जाते हैं। यानी कि अगर आपके पास किसी ने मेल भेजा तो वो कहाँ पर आपको दिखाई देगा? इनबॉक्स में दिखाई देता है। जो भी इनकमिंग मेल होते हैं वो इनबॉक्स में आते हैं। स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है? स्विफ्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Society for world wide interbank financial telecommunication, ये फुल फॉर्म होता है स्विफ्ट का। केवाईसी में बैंक द्वारा मांगे जाने वाले दस्तावेज कौन-कौन से हैं? केवाईसी में बैंक द्वारा मांगे जाने वाले दस्तावेज कौन-कौन से हैं, आपको ये बताना है। तो यहाँ आधार कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, पैन कार्ड है, ऑल ऑफ these है। तो डी ऑप्शन करना है उपरोक्त सभी, ठीक है, ऑल ऑफ these आपका करेक्ट आंसर होगा। दो सौ रुपये के नोट का रंग कैसा होता है? दो सौ रुपये के नोट का रंग यानी कि कलर कैसा होता है, बताइए। दो सौ रुपये के नोट का रंग कैसा होता है? ऑप्शन यहां पर हो जाएगा बी आपका ब्राइट येलो होता है। कैसा होता है? ब्राइट येलो होता है दो सौ रुपए के नोट का रंग। व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य जोड़ सकते हैं? व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य जोड़ सकते हैं?
व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य आप जोड़ सकते हैं? तो यहाँ पर हो जाएगा बी आपका दो सौ छप्पन सदस्य, दो सौ छप्पन मेंबर आप जोड़ सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट होगा, दो सौ छप्पन। मिनिमाइज मैक्सिमाइज विंडो में किस बार पर होते हैं? मिनिमाइज और मैक्सिमाइज विंडो में किस बार पर होते हैं? ये आपको टाइटल बार पर दिखाई देते हैं, स्टेटस बार पर होते हैं, मेनू बार पर होते हैं, या इसमें से कोई नहीं। तो मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज का जो बटन होते हैं ये आपको टाइटल बार पर राइट साइड में दिखाई देते हैं। जो आपकी टाइटल बार होती है यहाँ पर आपने देखा होगा इस प्रकार से बटन होते हैं, तो ये आपको कहाँ मिलते हैं? ये राइट साइड में होते हैं, ठीक है, टाइटल बार पर राइट साइड में। डिजी लॉकर में किस आईडी की आवश्यकता होती है? Voter ID card, PAN card, Aadhaar card या फिर इसमें से कोई नहीं। तो डिजी लॉकर में किस आईडी की आवश्यकता होती है आपको ये बताना है। ऑप्शन सी हो जाएगा, आधार कार्ड की आवश्यकता होती है, ठीक है, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। उमंग ऐप का पूरा नाम क्या है? उमंग ऐप का फुल फॉर्म आपको बताना है, पूरा नाम क्या होता है उमंग एप्लीकेशन का। Unified mobile application for new age governance हो जाएगा, तो ऑप्शन बी है यहाँ पर। Libreoffice कैल्क में कौन सा फार्मूला नहीं होता है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, कौन सा फार्मूला नहीं होता है Libreoffice कैल्क में? सम, मैक्स, एवीआर और मिन। तो यहाँ पर सी ऑप्शन होगा आपका, एवरेज का ये जो फंक्शन दिया है ये नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखना है एवरेज का पूरा फंक्शन ऐसे लिखते हैं, ठीक है, ये फार्मूला है आपका एवरेज, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा, ये फार्मूला नहीं होता है, बाकी सम, मैक्स, मिन ये सभी होते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसको लाइक करना, शेयर करना, और जो भी साथी ट्रिपल सी एग्जाम के लिए E-book Download करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में E-book का लिंक दिया गया है, जहां से आप सभी Download कर सकते हैं। और वहां पर अभी आपको देव टेन डिस्काउंट कोड अप्लाई कर देना है, दस परसेंट जो भी डिस्काउंट दिया गया है उस पर दस परसेंट और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.